यह है डिक्टेशन रामधारी सिंग गुपता के खंड दो से प्रतिलेखन एक है यानि कि पहला ही मैटर है रामधारी सिंग गुपता का 80-90 वर्ड प्रतिमनेट की स्पीट पर लिखने वाले स्टुडेंट्स के लिए तो इसको स्टार्ट करते हैं Ready? स्टार्ट सभपती महोदे मैं रक्षा मंत्राले की मांगो का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ वर्तमान घटनाओं से पता चलता है की संसार का हर देश अपनी सुरक्षा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रियत्न कर रहा है इस द्रस्टी से अन्ये देशों की तरह हमारे देश में भी रक्षा मंत्राले का महत्व है मुझे इस बात की खुसी है कि जहां अन्ये मंत्राले की उनके पिछले साल के कामों के बारे में काफी आलोचना हुई है इससे पता चलता है कि इस मंत्राले ने पिछले साल अच्छा काम किया है मौटे तोर पर किसी भी देश की सुरक्षा नीती का लक्षे यह होता है कि दूसरे देशों खास तोर से पडोसी देशों के साथ मित्रता के संबंध इस्थापित हों और हम एक दूसरे के मामलों में हस्तचेप ना करें लेकिन उसके साथ यह भी जरूरी होता है कि हम अपने देश की सीमाओ और अखंडता की रक्षा करें इसलिए हमारे देश का यह करतव्य हो जाता है कि हम अपने पडोसियों के कार्यों पर पूरी नजर रखें क्योंकि आज तक हमारे देश पर जो संकट आए बे हमारे पडोसियों से आए है 1965 में पाकिस्तान के साथ जो लडाई हुई और उसके बाद तासकंद में जो समझोता हुआ वह सिर्फ कागज पर ही रहा पाकिस्तान ने उस पर कोई अमल नहीं किया इस द्रस्टी से बहुत जरूरी है कि हम अपने देश की सुरक्षा की हर तरहां से ब्यवस्था करें हमारा उद्देश्ये दूसरों पर आक्रमन करना नहीं है लेकिन यदि हम पर कोई आक्रमन करें तो हम में इतनी सक्ती अवस्ये होनी चाहिएं कि हम उसका डटकर सामना कर सकें आप जानते हैं कि पिछले दिनों पाकिस्तान को अमरीका और चीन से काफी मदद मिली है रक्षा मंत्रालिय की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि पिछले साल अमरीका ने पाकिस्तान को पंद्रा सो करोड रुपे की फौजी साहिता दी है आज जहां हम फौजी सामान के लिए अपने कार खानों की मदद से अपनी सक्ती बढ़ाने का प्रियत्न कर रहे हैं वहां पाकिस्तान संसार के देशों से फौजी सामान खरीद रहा है अपनी निती के कारण वह सब देशों से लाब उठा रहा है मेरा सुझाब है कि हम को भी अपनी सक्ती बढ़ाने के लिए संसार के अन्ये देशों से अधिक से अधिक फौजी सामान खरीदना चाहिए आज तिब्बत की सीमा पर चीन की देड़ लाख फौज खड़ी है सभापती महोदे प्रती दिन छोटी मोटी जड़पे होती रहती है हमारी फौजें बड़े उत्सहा से उनके मुकावले में खड़ी है उनके होसले बहुत उचे हैं लेकिन हमारी सरकार का भी यह करतव्य है कि उनके होसले को कभी गिरने ना दे उन्हें हर तरहां की सुवीधा प्रदान की जाए जिससे उनका आत्म बिजवास बड़े स्टॉप